बिस्मिल्लाइ राह्मान इर्राहीम असलाम लेकुम विवर्स वेलकम टू भाई चैनल कोकेंद विद मलीका उमीद है कि आप सब हैरो आफ्यास से होंगे अल्ला तला आपको हमेशा हुश्वर अबाद रखे आमिन सुमा आमिन तो विवर्स आज हम बहुत ही चटपटी सी और बड़ी खटी मीटी थी चटनी की रेसिपी लेकर आपकी हिदमत में हाजर है आज हम इमली की चटनी बनाने जा रहे हैं यह हमने कैसे त्यार की है चलिए देख लेते हैं एक सुपचास क्राम लेली थी इमली और इसको गर्म पानी में हमने तक्रीबन एक घंडे के लिए भिगो दिया था ताकि यह सोफ्ट हो जाए हो और हम इसका सारा ही पल्प असानी से हासिल कर पाएं और एक घंडा गुजर चुका है गर्म पानी में इसको भिगोए हुए अ बहुत ही सिमपल और असान सी रैसिपी है आपको बेह ada पसान आने वाली है बहुत ही खटी 미टी थी और बहुत चट पटी थी यह चटने तयार होने वाली है तो सारे ही बीच हमने निचोड़ लेने है अब हमने क्या करना है जिस पैन के अंदर हमें ये चटनी तयार करनी है उस पैन को ले लेना है और एक अदर चलनी ले लेनी है क्योंकि बीच के इलावा भी इसके अंदर कुछ लवाजमात होते हैं उसको भी हमें सेपरेट करना होगा तो अब हमने ये सारा ही पल्प वाला इमली का पानी चलनी के अ दाल दिया है और इसको सारा अच्छे त्रीके से साफ कर लेते हैं ताकि थोरा सा भी पल्प जायाना हो पाए और एक कपकी करीब इसमें पाने शामिल कर देंगे और साथी साथ चलनी को भी साफ कर लेंगे तो इस तो इसको गिरा देंगे जो इसके बीच पचे हैं और अब इसके अंदर कुछ हमने मसाले शामिल करने हैं जो इसको बहुत ज्यादा फ्लेवर फुल और मज़ेदार बना देंगे यहां पर जीरा पाउडर शामिल किया है जो कि इसकी जान है बहुत यच्छा फ्लेवर आएगा हाफ टीस्पून है और ड्राय रोस्टीड है थोरा सा हम इंजर याने के अधरक शामिल किया है और बस एक ही लेसन का कलोफ याने के कली लेकर उसको क्रश करके इसके अंदर शामिल कर दिया है इन दोनों के डालने से भी फ्लेवर बहुत अच्छा आजाएगा वन बाई फो टीस्पून के क्रीब शामिल कर देंगे नमक जो के हैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं और इस पैन को रख देते हैं चूले के उपर हमने सारी चीते मिक्स कर ली है फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको कवर करके को कर लेंगे तो चले इवर इसको अब हमने कवर कर लिया है दस मिनट तक इसक मैंने यहाँ पर चीने शामिल कर दी थीो और अब हमने क्या करना है चीनी शामिल करने के बाद इसको मिक्स कर लेना है और जैसे ही चीनी मिक्स हो जाएगी यानि के अच्य तरीके से इसकें अधर जये पूँर जएगी होने के बाद और भी ज्यादा थिक हो जाएगी तो चले वज अब मज़ेदार सी और खटी मीटी सी चटने जोके बहुत जल्दी तयार हो चुकी है इसको सफ करते हैं अपने सर्विंग बाउल के अंदर बहुती मज़ेदार लजीज और बहुती कमाल की चटने तयार हुई है इसको आप चार्ट्स के अंदर यूज कर सकते हैं चाहें तो दही भले के अलगें के इसको इसको स्माल कीड़े या ऐसाइद डिश चालमों के साथ ह रोटी के साथ भी खा सकते हैं बहुत ही टेस्टफूल बहुत ही चल्दी बन जाने वाली इमली की खटी मिठी चतने तयार हो चुकी है और चाहें तो ऐसे ही इसको इंज्वाई कर सकते हैं यह देखे कितनी यमी और टेस्टफूल लग रही है तो अमीद है विवर्स आपको मेरे यह रेसीपी पसंद आई हो लिएगा इसके साथ ही विवर्स इजादत चाहती हूँ फिर हाजिर होंगी इंशाला एक नई रसीपी के साथ अपना बहुत सा हयार रखिएगा मुझे भी दौाओं में याद रखिएगा अलाहाफेज